So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते। इस प्रकार आप सबों के बीच में एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी, जैसा कि एक और हम लोग देख पा रहे होंगे झारखंड की जो भी विभिन्न भर्तियां हैं, झारखंड पुलिस, उत्पाद सिपाही या फिर अन्य एग्जामिनेशन, जहां पे उनका इस प्रकार से तकरार हमारे प्रति देखा जा रहा है कि कब होगा नहीं होगा पता ही नहीं चल रहा। वहीं दूसरी ओर आप देख पा रहे होंगे अलग-अलग जिलों से झारखंड चौकीदार की भर्ती निकल रही है। इसमें से इस जिला की यदि हम लोग बात करते हैं तो तीन सौ सत्तावन पदों पर जो बहाली भर्ती निकली हुई है, ये आप लोग का सरायकेला खरसावां जिले से निकल के आ रहा है। तो आइए हम लोग यहाँ पे कंप्लीट एलिजिबिलिटी देखने का प्रयास करेंगे कि कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है और ये इतने फास्ट प्रोसेस में होने वाले हैं कि इसका कोई अंदाज़ा भी नहीं लगाया जा सकता। आप देख सकते हैं आवेदन प्राप्ति की जो अंतिम तिथि रखी गई है वो पच्चीस सात दो हज़ार चौबीस, पच्चीस जुलाई दो हज़ार चौबीस रखा गया। आज आप लोग का डेट कितना हो गया, ग्यारह। फॉर्म आप लोग के ऑलरेडी प्रारंभ है फॉर्म अप्लाई होने के लिए, तो ग्यारह देख सकते हैं मात्र पंद्रह दिनों के बीच। और इतना कम समय क्यों दिया गया है फॉर्म भरने का, इसके पीछे भी एक बहुत ही बड़ा कारण है। कारण क्या है कि ये भर्ती आप लोग का चुनाव से पहले, यानी कि जो सितंबर अक्टूबर में चुनाव होने वाला है, इस सितंबर अक्टूबर से पहले आप लोगों के जितने भी जिला में वैकेंसी निकल रही है उन पर दबाव है कि पूर्ण कराना है। इस कारण से इतना कम समय यहाँ पे दिया जा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे तीन सौ सत्तावन पदों के लिए ग्रामीण चौकीदार की भर्ती निकाली गई है, जिसमें कि यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप सीटों का देख सकते हैं, सीट प्रकार किस प्रकार कैटेगरी राय रखे गए हैं। जनरल कैटेगरी में एक सौ बयालीस सीट, अनुसूचित जनजाति में एक सौ छियालीस सीट, अनुसूचित जाति में तीन सीट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आप एक सीट, पिछड़ा वर्ग में पंद्रह सीट, ई डब्ल्यू एस में पचास सीट, कुल आप लोग के तीन सौ सत्तावन सीट है। देखिए ये जनरल आप लोग का सभी के लिए हो जाता है, ये अनुसूचित जाति के लिए भी है, अनुसूचित जनजाति के लिए भी, B C one, B C two, E W S के लिए सभी जाति के लोग यहाँ पे जनरल में आकर के फाइट कर सकते हैं। तो ये नहीं कोई समझे कि बी सी वन का अनुसूचित जाति का कैंडिडेट कि हमें इतना तीन एक पंद्रह कम सीट दिया हुआ है, ये जनरल वाला सीट सभी के लिए होता है। यहाँ पे यदि हम लोग बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट चीज़ है हम लोग उस पर विशेषली यहाँ पे बात करने वाले। शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं तो चौकीदार के पद नियुक्ति हेतु न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान बोर्ड से दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। अभ्यर्थियों को स्थानीय रीति रिवाज, उस जिला का रीति रिवाज, वहाँ का भाषा, वहाँ का परिवेश का ज्ञान होना चाहिए। और एक सात एक जुलाई दो हज़ार चौबीस तक दसवीं की कक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए।
तो यानी कि टेंथ लेवल पर भर्ती निकाली गई है। उम्र सीमा की बात करते हैं तो न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष रखा गया है। और कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख सकते हैं अधिकतम उम्र सीमा जो जनरल अभ्यर्थी हैं 35 वर्ष, पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग B C one B C two अधिकतम वर्ष सैंतीस वर्ष रखा गया। महिला चाहे आप जनरल है B C one B C two आपके लिए अड़तीस वर्ष और अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति चाहे आप पुरुष हो चाहे महिला हो, एस सी एस टी पुरुष महिला दोनों के लिए चालीस वर्ष अधिकतम उम्र सीमा रखा गया है। साथ ही साथ जो पहले से चौकीदार पद में बहाल है, हाईकोर्ट के न्यायाधीश के अनुपालन करते हुए आप लोगों को एक बार है जो कि इस भर्ती में दस वर्षों का यहाँ पे छूट दिया जा रहा है। जो पहले से चौकीदार में है उनको दस वर्ष की छूट दिया जा रहा है। वायु का गणना आप लोग का एक जुलाई 2024 से किया जा रहा है। और हाँ, नियुक्ति प्रक्रिया सबसे मेन यहाँ पे इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि नियुक्ति आप लोग का होगा कैसे। तो नियुक्ति में जो पहला चरण है आप लोग का, सबसे पहले लिखित परीक्षा लिया जाएगा। सबसे पहले लिखित परीक्षा आप लोग का लिया जाएगा। पहले आप लोग का परीक्षा होगा, परीक्षा होने के बाद आप लोग का दौड़ लिया जाएगा और दौड़ के बाद आप लोग का इस दोनों में जिस प्रकार का नंबर आप लोग लाइएगा उसके अनुसार आप लोग का मेरिट तैयार किया जाएगा। परीक्षा की बात करते हैं तो 50 अंक के आप लोग की परीक्षा लिए जाएंगे, जिसमें कि सिलेबस आप लोग का क्या रहने वाला है तो जिला से संबंधित समान ज्ञान प्रश्न पूछे जाएंगे और स्थानीय भाषा, स्थानीय भाषा, जनजातीय भाषा सभी चीज़ यहाँ पे दिया गया है। देखिए जनजातीय भाषा मुंडारी, हो, भूमिज, संथाली, कुड़ुक और क्षेत्रीय भाषा के अंतर्गत कुड़माली, बांग्ला, उर्दू और उड़िया। तो इन सभी में से एक भाषा का आप लोग को चूज करना है, जिसमें कि आप पढ़ने लिखने में जिसका भाषा आप लोग जानते होंगे उस भाषा को आप लोग को एक चूज करना है। उसके बाद आप परीक्षा में यहाँ पे सफल होइएगा। सफल होने के बाद यहाँ पे आप लोग का देखिए शारीरिक माप लिया जाएगा। शारीरिक माप यहाँ पे देख सकते हैं जो जनरल कैटेगरी से है उनके लिए हाइट 160 सेंटीमीटर मांगा गया है। जो B C one B C two उनके लिए भी 160, जो एस सी एस टी से हैं उनके लिए 155 और सभी महिलाएं चाहे B C one B C two general S C S T किसी से भी हो तो आप लोगों के लिए 148 सेंटीमीटर हाइट मांगा गया है। और हाँ, जब आप लिखित परीक्षा पास कीजिएगा, लिखित परीक्षा में देखिए क्या ये यहाँ पे आप लोग के बहुवैकल्पीय प्रश्न यानी कि चार ऑप्शन जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होता है उस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे और गलत उत्तर का कोई भी अंक कटौती नहीं की जाएगी, यानी कि नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। आप परीक्षा पास करने के बाद आप लोग का शारीरिक जांच वो हाइट मेजरमेंट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का दौड़ लिया जा रहा है। देखिए दौड़ के भी नंबर आप लोग को दिए जाएंगे।
सबसे पहले पुरुष कैंडिडेट के लिए बात करते हैं, यदि पाँच मिनट से कम समय में 1600 मीटर, एक मील कहने का तात्पर्य है 1600 मीटर, 1600 मीटर कवर करते हैं पाँच मिनट से कम समय में तो 20 नंबर दिया जाएगा। यदि पाँच से छः मिनट के बीच में यदि आप कवर करते हैं तो 10 नंबर दिया जाएगा। यदि छः मिनट से अधिक समय लेते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई कर जाइएगा। वहीं महिलाओं का बात करते हैं, आठ मिनट से पहले लीजिएगा तो 20 नंबर दिया जाएगा और आठ से 10 नंबर के बीच में कवर कीजिएगा 1600 मीटर तो 10 नंबर दिया जाएगा। और 10 मिनट से यदि आप अधिक समय लेते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई, आप वहाँ से निकाल दिए जाएंगे, आप कंपटीशन से निकाल दिए जाएंगे। वही चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं। मेधा सूची कैसे तैयार किया जाएगा, सो लिखित परीक्षा में अंक और शारीरिक जांच परीक्षा में अंक, साथ ही साथ कार्य अनुभव में प्राप्त अंक के योग पर आप लोग का मेधा सूची तैयार किया जाएगा। कार्य अनुभव मीन्स जो पहले से चौकीदार में बहाल है तो जाहिर सी बात है उनका तो कुछ ना कुछ प्रीफरेंस दिया ही जाएगा, तो वो चीज़। और जैसे कि यहाँ पे स्पोर्ट कोटा, ये सब कोटा के लिए भी रखा गया है, तो आप जैसे स्पोर्ट कोटा का कोई सर्टिफिकेट होगा आप उस चीज़ को लगाइए, उसका भी आप लोग को बेनिफिट देखने को मिलेगा। और वेतन यहाँ पे देख सकते हैं, पे मैट्रिक्स लेवल वन का आप लोग का यहाँ पे वेतन दिया जा रहा है। चौकीदार का षष्ठम पूर्ण रिचित वेतन पे लेवल वन बावन सौ से लेकर के दो हज़ार यहाँ पे आप लोग का अठारह सौ का आधारित यहाँ पे आप लोग का ग्रेड पे दिए जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं जो पे पे लेवल वन है, शेड्यूल वन के पे मैट्रिक्स लेवल वन अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ के मूल वेतन मान अठारह हज़ार तथा समय समय पर दे अन्य भत्ता, यानी कि देख सकते हैं अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ के मूल वेतन पर यहाँ पे आप लोग का सैलरी दिया जाएगा। और समय समय पर जो भी allowance दिए जाते हैं, H R A, D R A, अलग अलग लेवल का जो मेडिकल, अलग अलग लेवल के जो आप लोग के भत्ता दिए जाते हैं, वो सारे चीज़ भी यहाँ पे आप लोग को बेनिफिट देखने को मिलने वाले हैं। अब रह गई बात कि आवेदन करने का प्रक्रिया, तो आवेदन कैसे करना है, क्या करना है, फॉर्म कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे जमा करना है और इसके साथ साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोग को साथ में संलग्न करने हैं। ये देख पा रहे होंगे ये आप लोग का फॉर्म है तीन चार पेज का। तो फॉर्म कैसे भरना है इसका एक अलग डेडिकेटेड वीडियो आप लोग को बताया जाएगा, वो भी फॉर्म भर के किसी अभ्यर्थी का फॉर्म भरा जाएगा, सारे चीज़ यहाँ पे सारे डॉट आप लोग की उसका एक अलग वीडियो लेक्चर आएगा। अब आप लोग अपने तैयारी में देरी मत कीजिए, क्योंकि झारखंड पुलिस उत्पाद सिपाही या फिर अन्य जो आयोग की तरफ से एग्ज़ाम कर लाए गए हैं पूरे झारखंड लेवल में, उसका क्या स्थिति है वो चीज़ भली भांति आप उस चीज़ से अवगत होंगे। आप उसको देखिए, इसमें कोई राय दवाई नहीं है, बट उसके साथ साथ कहीं ना कहीं आप इस भर्ती के तरफ में मूव ऑन कर जाइए। चूँकि यहाँ पे भर्तियों की संख्या देख सकते हैं तीन सौ सत्तावन पद और तीन सौ पद सिर्फ एक जिला के लिए एक बहुत ही बड़ी भर्ती, ये बम्पर भर्ती साबित होती है तीन सौ सत्तावन पद। तो इसके लिए भी आप लोग जी जान लगा दीजिए। तैयारी है चाहे रिटेन एग्जाम का, दौड़ का, और रिटेन का चिंतित मत कीजिए, इसके लिए भी आप लोग का एक स्पेशल बैच लाया जाएगा। जैसा कि अभी गिरिडीह, गुमला, रामगढ़, पलामू अन्य सात आठ जिलों में भर्ती आई हुई है, वहाँ पे भी डेडिकेटेड वे में उनके क्लासेस बैचेस चलाए जा रहे हैं। उसी प्रकार आप लोग का भी बैच आने वाले समय में करवाया जाएगा। फिलहाल आप फॉर्म को अच्छे से आप लोग अप्लाई कीजिए बिना त्रुटि के साथ।